नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RKTRADING। दोस्तों तारीख है 3 सितंबर 2020 और यहाँ पे 4 सितंबर 2020 के लिए दोस्तों निफ्टी के आईटी और निफ्टी के फार्मा स्टॉक्स के एनालिसिस करेंगे। देखेंगे दोनों इंडेक्स के स्टॉक्स किस लेवल पे खड़ा है, कहाँ सपोर्ट ले रहा है, कहाँ रेजिस्टेंस ले रहा है और आगे हमारा क्या लेवल उसमें बन सकता है। दोस्तों वीडियो और एनालिसिस अगर पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिए और अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। शुरुआत करूंगा कोफोर्ज के साथ। Coforge that means NIT Tech. NIT Tech का ही नया नाम है कोफोर्ज। कोफोर्ज को बाय करना होगा राउंड नंबर 2000 के ऊपर। 2000 के ऊपर अगर कोफोर्ज निकलता है तो 2050 से लेके 2100 तक का एक टारगेट दिखा सकता है। और सेल करना होगा तो हमें 1940 के नीचे सेल करेंगे, टारगेट 1900 तक का कोफोर्ज आपको दिखा देगा। एचसीएल टेक की बात कर लेते हैं। 720 के ऊपर अगर एचसीएल टेक निकलता हुआ दिखता है आपको तो हम लोग 740 से लेके 750 तक का पोजीशन बना सकते हैं बाय साइड में। नौकरी यानी इन्फोएज की बात करें, इन्फोएज में मैंने पहले भी बताया हुआ था 3400 के ऊपर बाय का पोजीशन बनाएंगे 3500 के टारगेट के लिए। वो सारे टारगेट डन हो चुका है। नया पोजीशन हम लोग 3600 के ऊपर बनाएंगे 3700 के टारगेट के लिए। याद रखिए इन्फोएज जब 3600 के ऊपर निकलेगा तो 3700 का एक टारगेट देगा। कल अगर ये इंट्राडे में 3400 को नीचे की साइड में ब्रेक करता है ना तो हम सेल का पोजीशन बनाएंगे, बेचेंगे, इसको इंट्राडे में शॉर्ट सेल करेंगे। टारगेट हमारा 3350 के आसपास का और 3300 का भी मिल सकता है। इन्फोसिस की बात कर ले, इन्फोसिस 950 के ऊपर अगर निकलता है तो 975 तक का टारगेट इंट्राडे में ही आपको दिखा सकता है। और अगर ये 975 के ऊपर निकलता है तो आपको 1000 तक के टारगेट इन्फोसिस दिखा देगा। एलटीआई यानी एल एन टी इन्फोटेक की बात करते हैं तो एल एन टी इन्फोटेक की 2500 के ऊपर हम लोग पोजीशन बनाएंगे। मैं बार बार आपको रिपीट करके बता रहा हूँ, कल इसमें एक मोमेंट मिलने वाला है आपको बहुत फास्ट। 2500 के ऊपर पोजीशन बनाएंगे, सॉरी 2550 के ऊपर, तो हमारा टारगेट 2600 तक के आसपास का आपको मिलेगा, 2650 का। सेल करेंगे 2450 के नीचे, टारगेट 2400 और 2300 के, 2350 के आसपास का मिल सकता है। माइंडट्री की बात करते हैं दोस्तों हम लोग। माइंडट्री देखिए 1200 के ऊपर मैंने पोजीशन के लिए माइंडट्री में बताया था कि 1200 के ऊपर अगर निकलता है तो 1220 से लेके 40 तक के टारगेट देगा। 20 वाला तो टारगेट कंप्लीट कर दिया, 40 वाला नहीं कर पाया। कल अगर ये 1190 को नीचे ब्रेक करता है, सेल करेंगे 1150 के टारगेट के लिए। और अगर ये 1220 के ऊपर निकलता है तो फिर बाय साइड पोजीशन बनाएंगे, टारगेट हमारा कहीं ना कहीं 1240 से लेके 60 तक का मिल सकता है।
एम्फासिस है इसके बाद दोस्तों अगला IT stocks, और एम्फासिस बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ज़बरदस्त बाउंस किया है, जो अपना इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था 1080 का, जिसके नीचे वो गया ही नहीं, इसी के नीचे हमें सेल का पोजीशन बनाना था, लेकिन ये नहीं गया, तो नहीं गया तो अच्छी बात है ना। अब हमें बाय करना है 1200 के ऊपर, ठीक है, 1160 के ऊपर बताया था 1200 के टारगेट के लिए, लेकिन हालांकि 1190 तक का हाई लगाया हुआ है। कल अगर ये 1200 के ऊपर अगर ये निकलता है ना तो 1240 तक का टारगेट एम्फासिस आपको दिखा सकता है। और टीसीएस पे नज़र रखिए दोस्तों, टीसीएस पे 2300 के ऊपर मैं बार बार रिपीट करते आ रहा हूँ आपसे, टीसीएस को 2300 के ऊपर बाय करिए, 2350 से लेके 2400 के टारगेट के लिए क्लोजिंग बेसिस पे। अगर आज टीसीएस ने हाई लगाया 2324 का, क्लोज नहीं किया 2300 पे, उसके पास में क्लोज किया 2299 पे। कल देखिएगा एक मोमेंट मिल सकता है आपको, नज़र रखिएगा। वापस से अगर ये 2320 के ऊपर भागता है तो फिर से 2350, 23 और 2400 के तरफ जाने की कोशिश करेगा। टेक महिंद्रा की बात कर लेते हैं हम लोग दोस्तों। लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट में आप लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त कर सकते हैं। टेक महिंद्रा की बात कर लें, टेक महिंद्रा 760, 770 ये सब लेवल हैं, अगर इसके ऊपर निकलता है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर करेंट व्यू, साफ सुथरा व्यू, रिस्क फ्री 780 के ऊपर, 780 के ऊपर जाएंगे तो रिस्क बनेगा, छोटा रिस्क बनेगा। 780 के ऊपर निकलता है तो छोटा रिस्क बनेगा 800 से लेके 840 के टारगेट के लिए। विप्रो 290 के ऊपर, 290 के ऊपर निकलता है 310 से लेके 320 तक का टारगेट विप्रो आपको दिखा सकता है। हम लोग और स्टॉक है IT का, वो है जस्ट डायल और बिरला सॉफ्ट, दो स्टॉक है। तो जस्ट डायल आपको अगर याद होगा तो मैंने आपको 385 के ऊपर जस्ट डायल को बाय करने बोला था, 395 से लेके 410 के टारगेट के लिए। 395 का लगभग लगभग हाई तो लगा है, लेकिन कल अगर ये वापस से 395 के ऊपर निकलता है तो एक बार ये 410 की तरफ जाने की कोशिश करेगा जस्ट डायल। बिरला सॉफ्ट की बात कर लेते हैं, इसको मैंने 190 के ऊपर आपको बोला है, हालांकि 73 से बाय करा के लाया यहाँ तक। अब 190 के ऊपर जब तक नहीं जाए नया पोजीशन नहीं बनाएंगे। 190 ऊपर निकलेगा 210 का टारगेट, 200 और 210 का टारगेट आपको बिरला सॉफ्ट बहुत तेजी से दिखाएगा। तो दोस्तों ये था निफ्टी के IT stocks पे मेरा अपना व्यू। अब चलिए चेंज करते हैं और निफ्टी के फार्मा स्टॉक्स को यहाँ पे लगाता हूँ और देखते हैं कि कौन सा फार्मा स्टॉक किस लेवल पे खड़ा है। एल्कम के साथ बात करूंगा, एल्कम को हम लोग 2900 के ऊपर पोजीशन बनाएंगे 3000 के टारगेट के लिए। अगर ये उनतीस सौ टू नाइन डबल जीरो के ऊपर निकलता है एल्कम तो 3000 तक का एक टारगेट एल्कम लेबोरेटरीज आपको दिखा सकता है। और बिंदो फार्मा देखिए अच्छा पोजीशन बनेगा 840 के ऊपर, 840 के ऊपर निकलेगा ना, 860 से लेकर 880 का टारगेट बहुत तेजी से अरबिंदो फार्मा आपको दिखा सकता है। बायोकॉन की बात कर लें तो बायोकॉन देखिए मैंने कहा क्या था, 420 के ऊपर बाय करेंगे, 420 के ऊपर बाय करेंगे, 420 के ऊपर बाय करेंगे, 440 के टारगेट के लिए। ज़बरदस्त तीन दिन में इसने यहाँ से ला दिया। अभी हम वेट करेंगे 440 के टारगेट के लिए। कल मुझे लगता है ये 440 का टारगेट डन कर देगा बायोकॉन। कैडला हेल्थ केयर हम लोग बाय करेंगे 410 के ऊपर, 410 के ऊपर निकलेगा, 420 से लेके 30 तक का टारगेट दिखा सकता है। और अगर ये 380 के नीचे वापस से निकलता है, हम सेल करेंगे 370 के टारगेट के लिए कैडला हेल्थ केयर को। सिप्ला की बात करें तो सिप्ला ने गैप फिल कर दिया है और अब यहाँ पे सस्टेन कर रहा है, लेकिन नया पोजीशन हम 760 के ऊपर बनाएंगे, बाय अबव 760 और टारगेट 780 से लेके 800 तक का सिप्ला आपको दिखाएगा। लेकिन कंडीशन है 760 को ऊपर जब तक ब्रेक नहीं करे तब तक पोजीशन नहीं बना सकते। डिविज लैब की बात कर ले दोस्तों तो डिविज लैब में हम पोजीशन बनाने को तैयार हैं, लेकिन 3350 के ऊपर है ना, जब तक ये 3350 के ऊपर नहीं निकलेगा पोजीशन नहीं बनेगा। 3350 के ऊपर निकलेगा 3400 और 3450 तक का एक टारगेट आपको बहुत तेजी से दिखा सकता है Divi's lab. Doctor Reddy, doctor Reddy की बात करें चौवालीस सौ, पैंतालीस सौ ज़्यादा बेहतर है। पैंतालीस सौ के ऊपर अगर निकले तो पैंतालीस सौ के ऊपर अगर डॉक्टर रेड्डी निकलेगा तो छियालीस सौ तक का एक टारगेट दिखा सकता है। लुपिन की बात करते हैं, लुपिन क्या हो गया, लुपिन जो दोस्तों जब तक इस बड़ी कैंडल के शेडो में रहेगा ना हमारा ट्रेड नहीं बनेगा लुपिन में। लुपिन में 1000 के ऊपर निकलने पर 1025 से लेके 50 तक का टारगेट देखने को मिल सकता है। सेल करेंगे 950 के नीचे, टारगेट 930 से लेके 900 तक का आपको आता हुआ इंट्राडे में दिखाई दे सकता है लुपिन में। सन फार्मा की बात कर लें, सन फार्मा 520 को देखिए ब्रेक बहुत ज़बरदस्त तरीके से होल्ड करता है, बहुत बढ़िया, लेकिन हमारा लेवल बनता है 530 के ऊपर, 540 और 550 के टारगेट के लिए, उसके पहले बिल्कुल भी नहीं। टोरेंट फार्मा की बात कर ले दोस्तों, टोरेंट फार्मा में जो बाउंस आया सत्ताईस सौ के ऊपर मैंने पोजीशन बोला था अट्ठाईस सौ के टारगेट के लिए, हालांकि अट्ठाईस सौ का टारगेट तो इसने दे, दे दिया और अच्छी बात है, लेकिन अब जो पोजीशन बना चुके हैं लोगों ने अच्छी बात है, नहीं बना तो कोई बात नहीं दोस्तों, नया पोजीशन आपको उनतीस सौ के ऊपर बनाइए। अगर आप चूक गए, मिस हो गए आपसे तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। टू नाइन डबल जीरो के ऊपर जब निकले ना टोरेंट फार्मा तब पोजीशन बनाइए, टारगेट तीन हज़ार के आसपास का मिल सकता है। इसके अलावा जो दोस्तों स्टॉक है वो है ग्लेनमार्क फार्मा। चलिए मैं ग्लेनमार्क फार्मा का चार्ट लगाता हूँ और देखते हैं किस लेवल पे बाइंग बनती है। ग्लेनमार्क फार्मा ओ फाइव हंड्रेड के ऊपर, फाइव हंड्रेड के ऊपर ग्लेनमार्क फार्मा निकलेगा, फाइव ट्वेंटी से लेके फोर्टी तक के टारगेट दिखाएगा। स्ट्राइड्स फार्मा की बात कर लें, जिसको स्टार नाम है इसका, और स्टार को हम लोग बाय करेंगे 640 के ऊपर, टारगेट 675 से लेके 690 तक का हो सकता है। वोकट फार्मा की बात कर लें और वोकेट फार्मा की बात है हमारे पास 320 के ऊपर निकलेगा, 340 का टारगेट देगा। सेल करेंगे 285 के नीचे, टारगेट 270 तक का मिल सकता है। एक अंतिम स्टॉक है पीईएल, उसको हम लोग देख लेते हैं। अच्छा, कुछ लोग अजंता फार्मा की भी बात करते हैं, मैं अजंता फार्मा का भी चेक कर लेता हूँ, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, है ना। 1300 के नीचे निकलेगा, सेल करेंगे पिरामल को यानी पीएल को, 1200 का टारगेट मिलेगा। बाय करेंगे 1400 के ऊपर, 1500 का टारगेट मिल सकता है। अजंता फार्मा की बात कर लेते हैं, चलिए अजंता फार्मा किस लेवल पे बनेगा, 1600 के ऊपर। 1600 के ऊपर एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है, अगर वो जोन ब्रेक होता है तो 1650 से लेकर 1700 तक का टारगेट अजंता फार्मा आपको दिखा सकता है। तो दोस्तों ये निफ्टी के आईटी और फार्मा स्टॉक्स पर मेरा अपना व्यू है। अगर वीडियो और एनालिसिस पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिए और अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। मिलता हूँ आप नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।